हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित के उन महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखेंगे जो आपके 21 फरवरी को गणित का पेपर होने वाला है। उसमें ये प्रश्न आपके सेम टू सेम फंसेंगे। फ्रेंड्स फ्रेंड्स आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि आप वीडियो को सिर्फ अंत तक देखें, जिससे आप बोर्ड के एग्ज़ाम में 70 नंबर का पेपर है तो आप 70 में 70 प्राप्त कर सकें। ठीक है फ्रेंड्स, जितने भी प्रश्न आपको करवा रहे हैं, यदि इन सभी प्रश्नों को आप हल कर लेते हैं तो आप 70 में 70 आराम से पा सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी प्रश्न लिए गए हैं आपके 2020, 2022, 2020, 19, 18, 17, 16 में ये सभी प्रश्न कम से कम 4 से 5 बार रिपीट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला नंबर सवाल है। यहाँ पे देखिए, आप इस सवाल को देख सकते हैं और जान सकते हैं कि ये प्रश्न कितने बार आया है। आपका सवाल है कि सत्रह गुणे पाँच गुणे ग्यारह गुणे आठ गुणे दो प्लस दो गुणे ग्यारह एक भाज्य संख्या है। ठीक है, तो फिर फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे भाज्य का मतलब क्या होगा। देखिए, अब इस सवाल को देखेंगे तो यहाँ से आपके क्या है, दो कॉमन है। तो देखिए, इस तरह लिखना रहेगा सवाल को, तो कैसे लिखेंगे लिखेंगे देखिए यहाँ पे दो है और प्लस करके यहाँ पे दो है, तो दोनों में दो संख्या कॉमन है, तो यहाँ पे हो जाएगा सत्रह गुणे पाँच गुणे ग्यारह गुणे आठ प्लस ग्यारह। ठीक है, दो कॉमन ले लिए। जब दो ये आपका कोष्टक के बाहर, इसका मतलब दूसरी संख्या पूरा क्या हो जा रहा है, कट जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि आपका ये क्या हुआ कि एक भाज्य है, तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। फ्रेंड्स, इसी प्रकार सभी सवालों को आपको अच्छे तरीके से सिंपल तरीके से सिखाएंगे और ट्रिक भी बताएंगे कि आप ट्रिक से बहुविकल्पीय प्रश्नों को कैसे हल करेंगे। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं आप हैं कि समीकरण पाँच कोष्ठ में यक्स माइनस पाँच कोष्ठ में यक्स प्लस पाँच बराबर पचपन का हल होगा। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे। देखिए, आपका सवाल है कि पाँच कोष्ठ में यक्स माइनस पाँच, ठीक है, अगले कोष्ठ में यक्स प्लस पाँच बराबर पचपन। देखिए, अब पाँच को पक्षांतर कर लीजिए और इसको देखेंगे तो एक ला प्लस एक ला माइनस है, A square minus B square का फार्मूला है। ए का स्क्वायर यानी यक्स के स्क्वायर कर लीजिए माइनस पाँच के स्क्वायर पचास पच्चीस करेंगे और पचपन पाँच को पक्षांतर कीजिए बटा के पाँच हो जाएगा, यानी यक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस भाग देंगे ग्यारह बार में। अब पच्चीस को पक्षांतर कर लीजिए, यक्स स्क्वायर बराबर कितना होगा ग्यारह, ये माइनस पच्चीस हो जाएगा, तो यक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा छत्तीस। दोनों पक्षों को रूट ले लीजिए, तो यक्स का मान क्या आएगा प्लस माइनस छः आ जाएगा। इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स आपका प्लस माइनस छः। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए आपका सी वाला सही है। चलिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, इस सवाल को आप रट लीजिएगा, ये आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज आएगा। ठीक है, समरूप त्रिभुज की विशेषताएं होती है। अब देखिए फ्रेंड्स, जो समरूप त्रिभुज होते हैं तो उनकी संगत भुजाओं का जो अनुपात होता है बराबर होता है, संगत कोण भी बराबर होते हैं, उपयुक्त दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। फ्रेंड्स जो समरूप त्रिभुज होते हैं संगत भुजा समानुपाती होता है, यानी एक अनुपात में होता है, संगत कोण भी बराबर होते हैं। तो इसका सही जवाब होगा आपका सी। इसको आप रट लीजिए एकदम प्रश्न को। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं चौथा नंबर का सवाल है कि बिंदु माइनस एक कामा माइनस तीन पाँच कामा दो के बीच की दूरी, दूरी पूछा है, ठीक है। देखिए यहाँ पे इसको यक्स वन मान लीजिए, इसको वाई वन मान लीजिए, इसको यक्स टू मानिए और इसको वाई टू मानिए। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को लगाएंगे कैसे, दूरी का फार्मूला देखिए क्या होता है। सभी फार्मूला अब हम इसलिए पूरा लिखते हैं फ्रेंड्स ना कि जैसे आपको फार्मूला भी साथ में याद हो जाए। देखिए x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। यहाँ पे देखिए आप मान रखिए एक्स वन का मान माइनस एक, एक्स टू का मान माइनस पाँच का whole square plus y one का मान माइनस तीन, वाई टू का मान माइनस दो का स्क्वायर। हल कीजिए, देखिए कितना होगा, पाँच एक छः यानी माइनस छः का स्क्वायर प्लस माइनस तीन दो पाँच का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए सवाल को, देखिए छः का स्क्वायर छत्तीस और पाँच का स्क्वायर पच्चीस, जोड़िए छः पाँच ग्यारह, तीन दो पाँच छः, तो कितना आया आपका करड़ी में इकसठ। अब चलिए आंसर देखिए आपका कौन सा सही जवाब होगा, करड़ी में इकसठ इकाई, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, इसको भी आप एकदम रट लीजिए फ्रेंड्स, इस सवाल को, ये बोर्ड में जरूर छपेगा, ठीक है। क्या है कि बिंदु तीन कामा चार की वाई अक्ष से दूरी होगी। देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को कैसे लगाएंगे, यहाँ पे दो सवाल बनता है आपका। पहले पूछा है वाई अक्ष से दूरी, जब वाई अक्ष से दूरी पूछेगा तो इसमें आपको यक्स वाला मान बताना है। तो यहाँ पे देखिए पहले यक्स होता है उसके बाद वाई होता है, तो आपका यक्स का मान कितना आया तीन, तो इसका सही जवाब होगा तीन इकाई। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे दूसरा प्रश्न वाई अक्ष के जगह पे आपका दे देगा यक्स अक्ष, ठीक है। यहाँ पे क्या दे सकता है, यक्स अक्ष पूछ सकता है। यदि यक्स अक्ष से पूछेगा दूरी, यक्स अक्ष से दूरी पूछेगा तो आपको y का मान बताना है। y के जब पूछेगा तो y का मान चार है, तो इसमें आंसर चार होता है। तो दोनों प्रश्नों का आप जरूर ध्यान दीजिए, इसमें से एक चाहे ये वाला सवाल पूछ दे चाहे इन दोनों में से एक सवाल एकदम कन्फर्म है कि आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा, ठीक है। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि P का निर्देशांक होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे P है, देखिए आप निर्देशांक पूछता है ना तो निर्देशांक को हमेशा यक्स का मान वाई लिखते हैं, पहले यक्स का मान लिखते हैं फिर उसके बाद वाई का मान। अब यहाँ यक्स का मान देखिए तो कितना है, दो है, वाई का मान कितना है, तीन है। लेकिन फ्रेंड्स एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि जब यहाँ मूल बिंदु से नीचे आते हैं ना तो यहाँ पे माइनस होता है, तो माइनस तीन होगा, यानी कि दो कामा माइनस तीन। इसका सही जवाब कौन सा होगा फ्रेंड्स, दो कामा माइनस तीन। देखिए ऑप्शन में कहाँ से कहाँ पे है, तो ये एक आपका सही है, दो कामा माइनस तीन। तो फ्रेंड्स चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं।
आपके सामने सतवां नंबर का सवाल है। देखिए फ्रेंड्स, सेक सत्तर साइन बीस माइनस कोस कास बीस कोसेक सत्तर का मान। देखिए फ्रेंड्स, जब इस प्रकार का सवाल आपको बोर्ड में कुछ नहीं आ रहा है कि सवाल को कैसे लगाएं, यदि बीच में माइनस है, इधर दो मान इधर दो मान दिया है, तो ये डायरेक्ट कट के इसका जीरो मान होता है, आप डायरेक्ट लगा सकते हैं इसका आंसर, ठीक है। इस तरह ट्रिक से था कि आपका ट्रिक से किस प्रकार से इसका आंसर आएगा तो जीरो आ जाएगा। चलिए इस सवाल को हल करके बताते हैं कि जीरो आएगा कैसे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा है सेक सेक सत्तर और साइन बीस। पूरे सवाल को हल करके बताते हैं फ्रेंड्स आपको, ठीक है। यदि सवाल आ जाए तो आप कैसे लगाएंगे एग्जाम में, कोसेक सत्तर। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें से क्या करेंगे, किसी एक को चेंज, चलिए इधर से इसको चेंज कर लेते हैं, यहाँ से इसको चेंज कर लेते हैं, किसी दो ही को चेंज करना, आपकी इच्छा करेगा तो साइन वाला को कास वाला को चेंज कर लीजिएगा, वो आपके ऊपर है। चलिए इसको चेंज करते हैं। देखिए सेक सत्तर के जगह क्या लिख सकते हैं, नब्बे माइनस बीस लिख सकते हैं। यहाँ पे साइन कितना है, बीस है, तो बीस रहने दीजिए, माइनस यहाँ पे कास कितना है, बीस है, तो रहने दीजिए। कोसेक का चेंज करना है तो कोसेक क्या लिख सकते हैं, कोसेक नब्बे माइनस बीस कर सकते हैं। देखिए सेक नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कोसेक थीटा होता है, तो कोसेक कितना हो जाएगा, कोसेक बीस अंश हो जाएगा। यहाँ साइन बीस अंश माइनस कास बीस अंश, कोसेक नब्बे माइनस थीटा क्या लिख सकते हैं, साइन सॉरी दोस्तों कोसेक को लिख सकते हैं सेक, सेक थीटा यानी कि बीस अंश। अब देखिए कोसेक को क्या लिख सकते हैं, वन अपान साइन, पता होगा आपको, वन अपान साइन गुणे ये कितना है, साइन बीस अंश माइनस कास बीस अंश गुणे कोसेक को क्या लिख सकते हैं हम, कोसेक को लिख सकते हैं, अरे सॉरी सेक को लिख सकते हैं वन अपान कास। देखिए आपका साइन से साइन कटेगा, कास से काट कटेगा तो बचेगा इधर एक और इधर एक, एक में से एक जी जाएगा तो जीरो। तो इसीलिए बताएं कि जब इस प्रकार का सवाल आएगा, आपके पास समय नहीं रहेगा, बहुविकल्पी प्रश्न करना है, तो इस प्रकार के सवाल का आंसर हमेशा जीरो आता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए इसको ट्रिक से कैसे हल करेंगे, इसको हम हल नहीं करते, आपको ट्रिक बताते हैं, इसको डायरेक्ट ट्रिक से याद रखिए। देखिए कैसे हल होगा ये। यदि tan थीटा बराबर दो two A B upon A square minus B square, तब कास थीटा का मान होगा। अब देखिए इसको ट्रिक से कैसे लगाएंगे कि यहाँ पे tan थीटा का बताइए फार्मूला क्या होता है, पहले तो होगा लंब बटा के आधार होता है, लंब बटा के आधार होता है, ठीक। और मान कितना दिया है, two A B A square minus B square. इसको हल करेंगे तो बहुत लॉन्ग में हल होता है, तो इसलिए इसको ट्रिक से देखिए सिर्फ हल करके बता दें। कास थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, कास थीटा बराबर फार्मूला आपका होगा आधार बटा के कर्ण होता है, ठीक। फार्मूला आपको पता होगा। देखिए अब यहाँ पे आधार तो फिक्स, आधार का मान कितना, A square minus B square, और लंब का मान कितना, इतना। चलिए आधार A square minus B square, यानी अंश में आपका कितना आना चाहिए, A square minus B square आना चाहिए। और आधार यहाँ पे कर्ण में कुछ मान आएगा जिससे नहीं बता, हम सिर्फ ट्रिक्स बता रहे हैं। आधार कन्फर्म में कितना आएगा, A square minus B square, तो यहाँ पे ऑप्शन में देखिए आधार आधार का मान यानी अंश में A square minus B square कहाँ पे दिया है, तो जब ऑप्शन में देखेंगे तो A square minus B square यहाँ पे है ना, इसका सही जवाब होगा A square minus B square, ठीक है, upon A square plus B square. तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला होगा। तो इसको ट्रिक से इसी प्रकार लगाइएगा, बहुविकल्पी में आता है तो। चलिए अगले सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, किसी वृत्त पर स्थित एक बिंदु से वृत्त पर खींची जा सकने वाली स्पर्श रेखाओं की संख्या होगी, यानी कितनी संख्या। जैसे मान लीजिए ये आपका वृत्त है, ठीक, अब कह रहा है किसी वृत्त पर स्थित एक बिंदु से, यानी वृत्त पर एक बिंदु ले लीजिए, इससे स्पर्श रेखा कितनी खींची जा सकती है। देखिए इससे खींची स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा का मतलब होता है कि वृत्त को टच करते हुए जाए, तो एक बिंदु से सिर्फ एक ही स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। तो देखिए आपको क्या दिया है कि स्पर्श रेखाओं की संख्या कितना है, एक थी, कथन क्या होगा आपका, सत्य होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि चाप की लंबाई के रूप में त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है, ठीक है। देखिए चाप की लंबाई के रूप में पूछा है, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछा है, तो इसका सही जवाब जब ऑप्शन में देखेंगे तो इसका सही जवाब क्या होगा, एक बटा के दो एल आर होता है ना। क्या होगा इसका फार्मूला, एक बटा के दो एल आर होता है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि एक घन, देखिए यहाँ पे घन दिया, घन का आयतन तेरह इकतीस सेंटीमीटर क्यूब है, इसकी भुजा होगी। अब देखिए घन का आयतन का फार्मूला क्या होता है, घन का आयतन देखिए यहाँ पे आयतन, घन के आयतन का फार्मूला क्या होता है, भुजा यानी कि ए पे तीन घात, आयतन दिया है तेरह इकतीस, ए पे तीन घात। अब दोनों पक्षों क्या निकालेंगे, घनमूल निकाल लीजिए। घनमूल निकालेंगे तेरह सौ इकतीस का घनमूल होता है आपका ग्यारह होता है, इसको याद रखिए, यहाँ पे ए होगा। ए का मान कितना आया, ग्यारह। अब यहाँ पे ऑप्शन में देखिए कि ग्यारह कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। कितना आंसर हो जाएगा आपका, ग्यारह सेंटीमीटर होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे, यहाँ पे देखिए क्या है कि एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्याओं का समानांतर माध्य होगा, ठीक। यह भी आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जितने भी प्रश्न करा रहे हैं फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए इस सवाल को हल कैसे करेंगे, एक से नौ तक की प्राकृतिक संख्या देखिए, और समानांतर माध्य लिख रहा है तो चलिए एक से नौ तक लिखिए, एक प्लस दो प्लस तीन चार पाँच छः सात आठ प्लस नौ अपान, गिनिए कितनी संख्या, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ है, यानी कि टोटल संख्याओं का योग बटा के पदों की संख्या है। टोटल पद कितने, नौ है। अब इसको जोड़िए कितना हो रहा है, चलिए जोड़ते हैं। देखिए दो एक तीन, तीन तीन छः, छः चार दस, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह छः इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस और आठ छत्तीस और नौ पैंतालीस, कितना होगा आपका, पैंतालीस और नौ नौ का भाग देंगे कितना आएगा, पाँच होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा आपका, आंसर पाँच, यानी ये आपका पाँच है, ठीक है। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा आपका, बी वाला ऑप्शन सही होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि दो तीन चार पाँच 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 छः सात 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 यक्स तथा दो का बहुलक यदि सात है तो यक्स का मान होगा। देखिए फ्रेंड्स, बहुलक यहाँ पे सात दिया है और यहाँ पे यक्स का मान पूछ रहा है, तो यहाँ पे गिन लीजिए। देखिए पाँच भी आपका तीन बार है और इसके अलावा सात भी कितने बार है, तीन है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन तीन बराबर है और बहुलक दे रहा है सात। बहुलक का मतलब होता है जो आंकड़ा दिया है उसमें कौन सी संख्या सबसे अधिक बार आई है वही बहुलक होता है। तो यहाँ तीन तीन बराबर है, ठीक है, और बहुलक सात दिया है, तो इसका मतलब यहाँ पे हुआ कि यक्स के जगह पे यदि सात रहा होता तो आपका बहुलक सात आता, ठीक है। तो यक्स के जगह पे कितना होगा आपका, यक्स के जगह पे होगा सात, इसका सही जवाब होगा सी, ठीक है। यक्स का मान कितना होना चाहिए, सात होगा तभी तो सात बहुलक होगा, इसलिए कि ये पाँच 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 और सात तीन तीन बार आया है, बराबर है, ये एक सात और अधिक रहा होता तभी तो होता बहुलक सात, इसीलिए इसका यक्स का मान कितना लेना पड़ेगा, सात होगा, ठीक है। इस सवाल को ऐसे लगाना था। चलिए अगले नंबर के सवाल है और अगला नंबर का सवाल देखते हैं। देखिए संख्याओं दो तीन चार छः सात ग्यारह नौ पंद्रह सोलह की माध्यिका होगी। देखिए फ्रेंड, जब भी माध्यिका पूछे और ये प्रश्न आपका बहुविकल्पी में देता है तो इसको लगाने का ट्रिक होता है और सिंपल तरीका से लगा सकते हैं। पहले इसको क्या करना है कि आप आरोही या अवरोही क्रम में लिखिए। चलिए इसको हम बढ़ते क्रम में लिख लेते हैं। पहले दो लिखिए, दो से बड़ा तीन, तीन से बड़ा चार, चार से बड़ा छः है, छः से बड़ा सात है, सात से बड़ा नौ है और नौ से बड़ा ग्यारह है, ग्यारह से बड़ा पंद्रह, पंद्रह से बड़ा सोलह। इस तरह लिखने के बाद आप क्या कीजिएगा, संख्या गिनिए कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। जब नौ यानी कि जब इनकी संख्याएं विषम में आएगी, गिनने के बाद यदि विषम, नौ क्या है आपका विषम है, तो आप क्या कीजिएगा, आधी संख्या इधर छोड़ दीजिएगा, एक दो तीन चार, चार इधर छोड़िए, एक दो तीन चार, चार इधर छोड़ दीजिए, और जो बीच में आएगा वही आपकी माध्यिका होती है, ठीक है। क्या होती है, माध्यिका। तो इसको ट्रिक से लगाइएगा फ्रेंड्स, बहुविकल्पीय में आता है। इसका माध्यिका क्या होगा आपका, सात होगा, तो इसका सही जवाब होगा आपका ए। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे इसलिए देखिए आंकड़ों दस तेरह सत्रह उन्नीस बारह पंद्रह नौ बीस अट्ठारह और सोलह की माध्यिका। देखिए यहाँ भी माध्यिका पूछा है। अब इस सवाल को लगाना है तो आप कैसे लगाएंगे, पहले इसको क्या कीजिए कि आप आरोही या अवरोही में लिख लीजिए। चलिए इसमें सबसे छोटी संख्या को लिखिए, पहले सबसे छोटी संख्या नौ है तो नौ को पहले लिख लीजिए। नौ से बड़ा क्या है, दस है, दस से बड़ा क्या है, बारह है तो बारह लिखिए। बारह से बड़ा क्या है, तेरह, तेरह से बड़ा क्या है, देखिए यहाँ पे तेरह से बड़ा है पंद्रह, पंद्रह लिखिए।
पंद्रह से बड़ा क्या है, सोलह है, सोलह लिख लीजिए। सोलह से बड़ा क्या है, सत्रह, सत्रह लिखिए। सत्रह से बड़ा क्या है, अट्ठारह, तो अट्ठारह लिख लीजिए। अट्ठारह से बड़ा क्या है, उन्नीस, उन्नीस लिखिए। और उन्नीस से बड़ा क्या है आपका बीस, ठीक है। इतना लिखने के बाद आप देखिए क्या करना है, इसको गिनिए, पदों की संख्या गिनिए। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। यदि गिनने के बाद अब क्या आ रहा है, सम संख्या आ रहा है, सम आ रहा है ना, कितना, दस आ रहा है। अब क्या करें, जब दस आएगा, दस जब आएगा तो इधर से आधी संख्या छोड़िए। आधी का मतलब क्या होगा, जब छोड़ेंगे तो चार इधर छोड़ना पड़ेगा, चार इधर, बीच में, अब इसके बीच में तो आ नहीं रहा है, अब ये बीच में यही दो संख्या आ रहा है, इन दोनों संख्या का जोड़ लीजिएगा, छः पाँच ग्यारह होगा, एक एक दो एक तीन हो जाएगा। इसमें क्या कीजिएगा, इन दोनों संख्याओं को जोड़ने के बाद अब दो से भाग दे दीजिएगा, भाग देंगे तो पंद्रह दशमलव कितना हो जाएगा, पाँच होगा, ठीक। तो इसका सही जवाब क्या होगा, पंद्रह दशमलव पाँच। इसकी माध्यिका क्या होगी, पंद्रह दशमलव पाँच होगा। देखिए फ्रेंड्स, विषम आएगा तो आधा आधा छोड़ेंगे, जो बीच की संख्या होगा वही आपका क्या होगा, समानांतर माध्य। लेकिन यही जब पदों के आंकड़ों की संख्या यदि सम आ जाएगा तो इधर से आधा छोड़ दीजिए, इधर से आधा छोड़ के बीच में दो संख्या जो होगा उन दोनों को योग करके दो से भाग देंगे तो आपकी माध्यिका निकल जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है कि दो प्लस करड़ी में तीन क्या है, परिमेय है, अपरिमेय है, या ये दोनों हो सकते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स दो प्लस कड़ी में तीन हमेशा जब आता है तो ये हमेशा एक अपरिमेय संख्या होता है, तो इसका सही जवाब होगा आपका बी। फ्रेंड्स इसके साथ में यदि करड़ी दो दे देता है, दो माइनस कड़ी में तीन देता है, या दो कड़ी में पाँच देता है, तो ये सभी जो होते हैं आपके अपरिमेय संख्या ही होते हैं, ठीक है। जिसको हम पी अपन क्यू के रूप में नहीं लिख सकते हैं वो अपरिमेय संख्या होता है, इसको याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स ये सत्रहवां नंबर का सवाल है कि समीकरण A one x plus B one y plus C one equal to zero और A two x plus B two y plus C two equal to zero का कोई हल नहीं होने का प्रतिबंध है। देखिए फ्रेंड्स ये आपके सामने ऑप्शन है, अब यहाँ पे सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पे बता देते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे तो पूछा है कोई हल नहीं है, तो पहले आपको सी वाला ऑप्शन बताते हैं। जब ए वन बटा के ए टू बराबर बी वन बटा के बी टू बराबर सी वन बटा के सी टू होता है, तो इसका बोलते हैं कि इसके अनेक हल होंगे। कितने हल होंगे, अनेक हल, ठीक। जब ये कंडीशन आएगा तो अनेक हल होंगे। और ए वन बटा के ए टू बरा, बराबर बी वन बटा के बी टू, ये is not है, इसका मतलब ये मान इस मान के बराबर नहीं है। तो इसका मतलब होगा कि ये जब कंडीशन होगा तो इसके होगा कि एक हल होगा। कितने हल होंगे, एक हल, ठीक है। ये कंडीशन याद रखिएगा। और फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे A one A two B one B two, ये दो चर वाला रैखिक समीकरण में कोई प्रतिबंध नहीं होता है। अब यहाँ पे ए वन बटा के ए टू बराबर बी वन बटा के B two is not C one बटा के सी टू, जब ये कंडीशन आए तो इसका मतलब होता है कि इसके कोई हल नहीं होगा। क्या होगा कि कोई हल नहीं होता जब ये मिलता है, तो इस प्रश्न का आपको क्या होगा, सही जवाब बी होगा। तो तीनों कंडीशन को आप जरूर फ्रेंड्स याद रखिएगा, ठीक है। ये तीन कंडीशन आपके थे जो आपको बता चुके हैं। चलिए अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। ये आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। देखिए यहाँ पे कि दो समरूप त्रिभुज में संगत भुजाएं नौ अनुपात चार के अनुपात में है, इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात होगा। देखिए फ्रेंड, जब दो समरूप त्रिभुज दे और उसमें संगत भुजाएं दे दे, ठीक है, तो उसमें क्षेत्रफल, उसका क्षेत्रफल का अनुपात पूछता है ना, तो क्या करते हैं जो भुजा है उस अनुपात में लिख लीजिए, नौ बटा के कितना है चार, और क्षेत्रफल पूछे बस सिर्फ इसका स्क्वायर कर लीजिए। देखिए नौ का स्क्वायर कितना होगा, नौ नौ इक्यासी, चार के स्क्वायर चार चौक को सोलह। अनुपात में लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, इक्यासी अनुपात सोलह। अब ऑप्शन में देखिए कि इक्यासी अनुपात सोलह दिया कहाँ पे है, जब देखेंगे तो आपका सही जवाब क्या होगा, सी वाला, इक्यासी अनुपात सोलह। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपके सामने उन्नीस नंबर का सवाल है कि किसी समय किसी स्तंभ की छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की करड़ी तीन गुनी है, सूर्य का उन्नयन कोण होगा। देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को लगाएंगे कैसे आप, पहले आप करें स्तंभ तो स्तंभ बना लीजिए, फिर इसके बाद करें छाया तो छाया मान लीजिए इधर बना लीजिए, और इन दोनों को मिला लीजिए, एक समकोण त्रिभुज बन गया। ये छाया है, ये स्तंभ की लंबाई है। तो यहाँ करें किसी समय किसी स्तंभ की छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की कड़ी तीन गुनी है। यदि ऊंचाई को हम यच मानते हैं तो उसकी छाया की लंबाई कितनी हो जाएगी, छाया की लंबाई उसकी ऊंचाई की कड़ी तीन, यानी कि ये क्या हो जाएगा, यच का कड़ी में तीन गुना है। ठीक है, अब यहाँ पे पूछ रहा है कि उसका उन्नयन कोण होगा। उन्नयन कोण का मतलब यहाँ से हम देखेंगे, यहाँ पे देखिए आपका लंब पता है और आधार पता है, लंब और आधार पता रहता है तो कौन सा फार्मूला लगाते हैं, टेन थीटा। लंब है आपका यच, इसलिए लंब बटा क्या आधार होता है, यच बटा कड़ी में कड़ी तीन। ठीक है, यच से यच कट जाएगा, एक बटा के कड़ी तीन होगा। अब फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि एक बटा कड़ी तीन टेन के रूप में कितने का मान होता है, तो टेन तीस अंश का मान कितना होता है, एक बटा कड़ी तीन। जब इधर भी टेन है और इधर भी टेन, तो टेन से टेन हट जाएगा तो थीटा बटा कितना हो जाएगा, तीस अंश। इसका सही जवाब क्या होगा आपका, तीस अंश होगा। चलिए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन में देखेंगे तो आपका पहला वाला ऑप्शन क्या है, सही है, यानी ए आपका तीस अंश सही है। ठीक है, चलिए आपके सामने बीसवां नंबर का सवाल है कि एक बेलन तथा शंकु की ऊंचाई तथा त्रिज्या बराबर है, उनके आयतनों का अनुपात होगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो बेलन दिया है ना, बेलन और शंकु की जो ऊंचाई है, बेलन की ऊंचाई और शंकु की ऊंचाई बराबर है, और बेलन की त्रिज्या तथा शंकु की त्रिज्या दोनों बराबर है, तो उनके आयतनों का अनुपात होगा। कहने का मतलब सवाल में यह है कि आर आर और एच दोनों आपस में क्या है, दोनों के बराबर है। अब यहाँ बेलन की देखिए, बेलन बेलन और यहाँ पे क्या हो गया, शंकु लिखिए, शंकु। देखिए आयतन को यहाँ पे we one दिखाते हैं, यहाँ पे we to दिखाते हैं। देखिए पाई आर स्क्वायर एच, शंकु का आयतन का फार्मूला क्या होता है, one upon three pi r square h होता है, इसलिए कि दोनों बराबर है तो एक ही रहेगा। देखिए एच से एच कटेगा, आर से आर, पाई से पाई। देखिए ये है एक बटा के तीन तो पलट जाएगा, यानी तीन बटा के एक हो जाएगा। अनुपात में लिखेंगे तीन अनुपात कितना हो जाएगा, एक। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए तीन अनुपात कितना हो जाएगा, एक होगा। तो इसका सही जवाब देखिए तीन अनुपात एक कहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब होगा आपका बी।
ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स यहाँ पे 20 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न कंप्लीट होते हैं। इन सभी प्रश्नों का आप एक दो बार जरूर देखिएगा, इन्हीं में से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न पूछेंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।